ही लों प्रेंट्स है हम लोग फार न में थुद आगे बढ़ते हैं है है हमेह आप परिमेश Rights आफ अरव पर्री नब्स कीक्या होती इसके वाड़े में खोड़ा देखा था сविसके बांदेव यह minus 1 minus 2 minus 3 न को पूरा हम संख्या कहाता है और qn article to zero उनको परमे संख्या कहाता है जो pvq के रूप की होती है और जो pvq की रूप की नहीं होती है उनको आ परमे संख्या कहाजाता है तो हम लोग यहां पर एक चीज सिद्ध करेंगे कि जैसे यह अंदर रूट 2, अंदर रूट 3, अंदर रूट 5, यह सभी क्या होती है, आप अन्मेशन क्या होती है, यह हम लोग क्या करेंगे, सिद्ध करेंगे, मतलब यह P by Q के रूट की नहीं होती है, और जन्रल में कहा जाए कि अंदर रूट के अंदर कोई भी अभाज संख्या हो, P क्या है, P अभाज संख्या है, तो अंदर रूट P हमेशा क्या होगा यह, आपड में संख्या होगी, अब आज संख्या का मदला आप समख़ते हैं, जिसके केवल और केवल, दो भाज होगी, पहला अभाज जिसंख्या क्या है दो फिर तीम फिर पांच फिर साथ फिर ग्यारा फिर तेरा सत्रा उन्हेस तेईस यह सब क्या है अभाज जिसंख्या है यह सब यह अपने अलामा और एक के अलामा इनका कोई भाजा नहीं है तो इनको क्या बोला जाता है अभाज जिसंख्य इनको अगर आप दिवाइड करेंगे तो कि वह अपने अलावा और एक के अलावा किसे से नहीं होगी तो आप लोग यहाँ जनरली फ्रूब करेंगे कि अंडर रूट के अंदर कोई भी अभाजी संख्या हो तो वो क्या होता है आप परिभी में संख्या होती है और अंडरूट का मंदलब तो आप समझते हैं जैसे 3 का वर्ड तेन का वर्ड का मंदलब कि 3 के पाउब दो यानि 3 गुले 3 यानि 9 और बर्क्मूल का मंदलब क्या होता है ये अंडरोट शबुझ का मंदलब मतलब इसका मतलब होगा कि 9 का वर्गमूर यानि वो संख्या निकालना, 9 का वर्गमूर का मतलब कि वो संख्या उनको निकालना है, जिसको उसी से मल्टिप्लाई करें तो 9 आए, तो वो क्या होता है, 3 होगा, यह होता है अंडरूट का मतलब, इस्पायरूट का मतलब, कि जैस को उसी संख्या से मतलब करें कि तो क्या पंदर है का मतलब का मतलब है तो इसक्वाろ boulet कि वह ठाउन का में यह संख्या आजहे तो अंदर पर अभाज है तब ही आप अरुष अजिसों क्या वोगी बहुत है जिसें नुग है नो अंदरमुट नौ इसके विल्म क्या आएगी तीन अंदरमुट उला इसके विल्म क्या आएगी चार तो यह तो यह जो दो तीन क्या है यह पर्मेय संख्या है कि यह चार भी पर्मे संख्या है क्योंकि यह प्यूब करेंगे कि अंदर रूट के अंदर तो उसका वर्लू आता है वो क्या होता है आप पर्मे संख्या तो इसके लिए हम लोग एक ट्रॉर्म का यूज़ करेंगे छोटा साथ है पर्मे 1.3 पर्मे 1.3 इसका स्टेटमेंट्स मैं पहले लिख देता हूं मान लिजिए कि पी एक अभाज संख्या है पी कौन संख्या है अभाज संख्या अभाज संख्या का मतलब कि जिसके केवल हो केवल दो भाज अपने अलामा और एक के अलामा किसी से वो कटे ना मान लिजिए कि पी एक अभाज संख्या है यद पी यद पी कि एस्पायर को कि एस्पायर को विभाजित करता है तो पी एक को दी विभाज करेगा जहां एक एक धनात में पुरांख है जहां एक धनात में पुरांख है पी एक अभाज संख्या है यद पी एस्पायर को विभाजित करता है तो पी एक को भी विभाजित करेगा इसका मतलब समझते हैं पहले मान लिजे पांच एक अभाजित संख्या में इसको समझते हैं पहले पांच एक अभाजित संख्या है और अगर हम यहां पे पांच पांच देखिये पांच पांच के वर्ग को बिभाजित करता है कि पूरी संख्या है इसको पांच से आप डिवाइड कर सकते हैं तो पांच क्या है जो सो का वर्ग है उसको बिभाजित करता है तो हम कह सकते हैं यह अभाजि संख्या है और यह को धनात्मा पूरांध है तो पांच सो को भी विभाजित करेगा यह हम लोग क्या करेंगे इस फ्योर्ग से कानकलोजन कि अगर हमको पता चल जाए कि किसी संख्या का वर्ग को यह दिवाइड करता है काट देता है तो उस संख्या को भी वह विभाजित करेगा यह यह त्योर्म करता है तो यहनि सो को भी विभाजित करेगा और यह पीजिया आप सो को भी विभाजित करेगा तो इसका हलका सब प्रूप देख लेते हैं इसका प्रूप देख लेते हैं किया प्रूफ इसका इजाम परपसर नहीं है लेकिन समझने के लिए तोड़ा हम लोग देख लेते हैं गुरंखन्द की आधार गुत परमेक योज करके इसको हम लोग देखेंगे तो पी क्या करता है एसकोर को बिभाजित करता है पी एसकोर को बिभाजित करता है तो अगर एसकोर को देखें हम लोग कि तो पहले क्या होगा है कि मान लेजिए कि एक के अभाज गुरंखन्दन अभाज गुरंखन्दन जो ए का करेंगे हम लोग वो क्या है पी 1 इंटु पी 2 इंटु पी 3 इंटु पी 4 डाट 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 पी अभाज गुरंखन्दन जो संख्या उसका अभाज गुरंखन्दन करेंगे पी 1 पी 2 पी 3 पी 4 ऐसे पी 1 आ लिया अब इसमें जरूरी नहीं कि सारे अलग अलग हों जैसे इस टाइब का भी आ सकता है कि 2 इंटु 2 इंटु 2 इंटु 3 इंटु 5 इंटु 7 तो यहां पैसा नह यानि एका जब अभाज गुरंखन्दन किया गया तो वह पी 1 पी 2 पी 3 पी 4 इंटु पी यहन के रूप का हो गया अब हम एस्ट्वायर को लिखेंगे तो क्या लिखेंगे एस्ट्वायर क्या होता है वह एंटु ए होता है यानि गुरंखन्द अंगड़िक की आढवाद परवेक्या दिद्धियत्ता से हमको पता है कि जो एक ए अभाज गुरंखन्दन होंगे वही इसके भी होगे इस यह बाद के भी और यानि दोनों को मर्तिप्लाई करने पर भी जो बाज कुर्ण कंदर न आएगा वही रिपीट ओगा यानि जो ए स्पार के आह भाज मुणकंदर होगे वहीं एक एक वाज गुरन कंदर होंगे क्योंकि माल दीजे आप जैसे 100 को देखते हैं 100 के अभाज गुरन कंदर हम लोग यह बार देख लें 2, 25, 5, 5 यानि 100 को हम लोग क्या लिखेंगे 100 को 2, 2, 4, 25, 100 अगर हम 100 का वर्ग करें इसका अभाज गुरन कंदर क्या क्या करें तो यह क्या होगा यही दो बार रिपीट हो जाएगा 5, into 2, into 2, into 5, into 5 यही होगा यानि जो अभाज गुरन कंदर एक हैं वही अभाज गुरन कंदर एस्क्वायर में भी होगा वही संख्या है वही वही अवाजे संख्या है एस्क्वायर में भी होगा तो हम कह सकते हैं कि गुरंखन अंगड़त की अंगड़त की आलार भूत पर में कि अलती निता से हम कर सकते हैं कि एस्क्वायर के जो एस्क्वायर के जो एस्क्वायर के जो अभाज गुरंखंड़न होंगे तो अगर एस्क्वायर के अभाज गुरंखंड़न में पी आता है और यहां पी एस्क्वायर के अभाज-गुरंखंदन अगर एस्क्ायर के अभाज गुरंखंदन में कहीं नहीं पी आएंगा तो अगर A sqgdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbdbd एस्कॉयर को विवाजित करता है तो तो एस्कॉयर के अभाज गुरुन खंदन में तो एस्कॉयर के अभाज गुरुन खंदन एस्कॉयर को विवाजित करता है तो एस्कॉयर के अभाज गुरुन खंदन जो उने माने पीवाज गुरुन खंदन में वो आ रहा होगा तो एग उसके अभाज गुरुन खंदन में आ रहा है एस्कॉयर के वाज गुरं खंदन में तो एस्कॉयर तथा एक अभाज गुरुन खंदन एक ही हैं एक ही हैं कि अब आठा पी एक के अब अवाज और बनकांदर मेंसे और यह और तो उसकंडर में को और तो पी जो है एको भी बटायट करेंगा तो इसका प्रूफ हम लोगं का एक पर पसे थे फोड़ा देख लिए लाजिकल थे माइंच डेखर करने के लिए सबसे बेसिक बात क्या है कि अगर पी एक अभाज जिसंग जा है और वो A2 को डिवाइट करता है हमको पता चल गया कि P जो है A2 को डिवाइट करता है और तो जो पी होगा वो A को भी डिवाइट करेगा बस सीधा सीधा यह बतलब है कि अगर हमको पता चलेगा कि 100 का स्क्वायर जो है इसको पांच डिवाइट करता है तो हम लोग क्या जानेगी कि 5 जो है लिवाज संधान होकर खंधन आएंगे तो संक्या लोग करता है अगर uns फिर होगा हो गया तो इसी ताम लोग यूज करके फोड़ा आगे बनेंगे और पर में 1.4 पर में 1.4 रूट तो एक आपर में करने हैं कि जो पी वाई क्यू के रूप की नहीं होती पी और क्यू क्या होते हैं पुडान पुडान को और क्यू जीरो नहीं हो सकता पुडान का मंदब माइनस यह इस टाइप कर माइनस पूरा बढ़ते चले जाएगे जिरो माइनस टूरा बढ़ते चले जाएगे इस ग्यारा बारा त्यरा चोटा पंदर यह जाले यह क्या होता है पूरान संख्या है तो अगर कोई भी संख्या पी वाई क्यू पी और क्यों कुडान के रूप की नहीं होगी तो उसको क्या बहा जाता है आप पर्मे संख्या यह हम लोग आप पर्मे संख्या के बारे पता है और एक अभी हम लोगों ने देखा था पर्मे कि यह पी एक अभाजी संख्या है और ए स्क्वायर को भी भाजित करती है तो पी एको भी भी भाजित करेगा तो उसका हम लोग जो प्रूफ देखेंगे कैसे कैसे कोई भी चीज प्रूब किया जाता है तो कोई भी चीज प्रूब करने के लिए एक महितर होता है प्रूब बाई कंट्राडिक्षन नो ड्रोलों को जो प्रूब करना रहता है और यहां परिमें आपर्मेंशंख्या ज्कुल मैंट्मेट कल लगाएंगे हम एक ऐसे इस टेप पर पहुंच जाएंगे एक एस टेप पहुंच जाएंगे कि जो क्या होगा जो मेध के सारे नियम को ध्वस्त कर देगा के तो कि नियम को पुरा द्र Harrington कर देगा खञ देशन तो टो उसका इंगे लगांन के चलकिए और सिम्पल जो है कि इस से लाज इसल गापके contratee जो अगता हैं इसलेक्टा होता है nut prawda कि यह लगवांप खूंच है आक direct देगा को इसलें घ्रसकेते हैं इंसे अज़ंदद्रियन को सकता है यह नहीं हो सकता बाइब इसका मालब जो लोग लेके चले थे वही गलब था आशा बहुत वेल लाइब में थोड़ा तो इतना खाला है तो फिर ना किरेंगे अगर वो इतना खाता है यही है जो होता है उसका उर्टा मान के चलते हैं और किसी ऐसे लाजिक पहुंचते हैं जो पूरे माइटमेटिक्स को द्वस्ट कर देता है तो वैसा हो नहीं सकता इसलिए जो मान के चलते हैं वही गलत रहता है तो हम लोग प्रूफ भाइ पर्डरिक्सन इसको करेंगे गरो धोकती बार अपकती इसका प्रूफ हम लोग देखते हैं वह पकती रूट्टू एक आपरमेशन ख्या है हमको सिद्ध करना है आपरमेशन ख्या है तो हम क्या कहते हैं माना माना रूट्टू एक परमेशन ख्या है माना रूट्टू एक क्या है तो अगे तो अगर रूट्टू एक परमेशन क्या है तो root 2 जो है PYQ के root का तो होगा परमे संख्या क्या लाज़िक कहता है कि माइसमेटिक्स के कहता है कि परमे संख्या हमेशा PYQ के root की होगी जहां P over Q क्या है? पूरांख है तो हम लोग एकर root टेज परमे संख्या है तो root 2 पराबर हम लोग क्या लेख सकते हैं P by Q जहां P कामा Q उडान खा और Q नाट उकर लो जेओ root 2 पराबर P by Q अब हम लोग क्या लेते हैं कि root 2 P by Q है तो P by Q के मतनम में जैसे आसकता है जैसे 10 बटा 15 को इसंक्या है तो ये भी P by Q के रूप की है 7 बटा 6 लिखा है तो ये भी P by Q के रूप की है तो हम ऐसा कर लेते हैं कि P by Q को ऐसा बना लेते हैं जितना उवहेंदिश लिगुरन खंड होगा तो काट देते हैं जैसे 10 बटा 15 है तो ये 2 से कट नहीं कट रहा है ये मान लेजे 12 बटा 15 लिखा है 12 बटा 15 ये भी P by Q लेकिन 3 चोब बारा 3 पचे 15 है इसको क्या लिख दे 4 बटा 5 अब ये किसी संख्या से डिवाइड दोनों ऊपर नीचे दोनों डिवाइड नहीं होगा यानि इसका आंसर हर में एक यालामा कोई जो है उभैनिस्ट गुरन खंड नहीं है तो P by Q को सकता है ये 15 बटा 12 ये इस टाइप का हो तो हम लोग क्या करते हैं कि P by Q को क्या करेंगे वभैनिस्ट गुरन खंड को कैंसल कर देंगे पी तथा क्यों के वभैनिस्ट गुरन खंड उसे भाग देने पर पी और Q की उभैनिस्ट गुरन खंड से भाग देने पर यानि P और Q में जो उभैनिस्ट हो गया जैसे 12 बटा 15 है इसमें तीन उभैनिस्ट तो उसे भाग देने पर हम संख्याय है A और B इस प्रकार प्राप करते हैं करते हैं कि कि A तथा A तथां B में A के अलामा A के अलामा कोई और तो उभैनिस्ट गुलंखन नहीं है तो रूट टू बराबर क्या होग या A भाई B जहां A और B साहभार देगी तो पी बाई क्यू में जो हम लोगों ने लिखा पी और क्यू पूरांक होते हैं वो मैंने बता कि इस टाइप की संख्या भी हो सकते हैं जिसे बारा बटा फंदरा या बीस बटा चालिस टाइप की तो इसमें जो ओवाइनिस्ट गुणंखन होगे यानि जिससे अंस और रह संख्या दो एक बटा वहां तक पहुंच जाएंगे कि जब ए और बी में जो है कोई उभाइनिस्ट गुणंखन्दर नहीं बचेगा तो यानि ऐसी कोई संख्या मौजूद नहीं है एक के लावा जो ए और बी दोनों को डिवाइड करते हैं तो इसे को क्या बोलता है दो संख्या है अगर ऐसी हो कि उनको एक के लावा कोई संख्या डिवाइड था करें तो उनको क्या बोलते हैं साह अभाज को प्राइम प्राइम का मतलब आभाज योक्तो प्राम का मतलब साथ साथ प्रायम यानि इन ढोनों में A के लावा कोई हुआ हैं नहीं है हम लोग इस प्रैट की संख्या हैं A और B प्राथ के लिए A और B कहा हैं साह वाज पुरान संख्या है यहां तक हम लोग पहुद गे लोगोने इंको पर्मेसंख्यस करना हुद ओर अधान माना। पर गष्यू कई कोते हैं जहाँ पूलांक होते हैं तो पुडांक होते हैं इस पर कार्गी मिल गई कि A और B अब और इसी संख्या से डिवाइट नहीं होता यानि A और B क्या है साहभाज है तो root 2 हमारा क्या हो गया है A by B बलब किस टाइक पर जैसे साहभाज का मलब आप देखिए ये 15 बचा 17 है इसमें 15 और 17 को क्या कहेंगे साहभाज कहेंगे 15 बच नहीं है लेकि 15 और 17 साहभाज है 15 और 17 साहभाज है क्योंकि 15 और 17 एक के अलामा किसे संख्या से दोनों नहीं कटेंगी तो साहभाज का मतलब हम लोग अच्छे से समझ लेते हैं कि जब दो संख्या हैं ऐसी हो कि वो एक के अलामा किसी संख्या से डिवाइब नाम हो तो उनको साहभाज बोला जाता है साहभाज का मतलब यह नहीं होता है कि दो भाज संख्या है साहभाज हो गया 15 भाज संख्या नहीं है 17 भाज संख्या है लेकिन 15 और 17 साहभाज है तो root 2 बराबर A वाई टू लोगों को मिल गया अब क्या करेंगे B से धुन साइट मर्टिप्लाइब कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा B इन्टू root 2 बराबर A वाई B INto B तो B भी खतम हो गया क्या है ? B से धुनों कच्चों में बुड़ा करने बलका विज से वोड़ा दोने को हम बोलते हैं तर्चा बुरा भी बोते हैं इस बेसिक होता है यह होता है कि दोनों साइड हम भी से मल्टीपलाई करें क्योंकि यह संख्या यह संख्या बराबर तो तो किसे संख्या से दोनों साइट मल्किप्लाई करेंगे तो वह भी बराबर होगा तो B root 2 बराबर मारा क्या आगया A B root 2 बराबर क्या आगया A फिर क्या करते हैं दोनों बच्छों का वर्क करने पर दोनों बच्छों का वर्क करने पर B root 2 बराबर A है तो वर्ट करेंगे तो क्या होगा बी रूट टू का ओल स्काइल बराबर एक वर्ट बी रूट टू इंटू बराबर एक इस्काइल नहीं उपर वाला सुना मिटा देशा हूं बी इंटू बी च्शा होगया बी इस्कौायर रूट इंटू इंटू रूट टू क्या होगया तो होगया तो नहीं तो इंटू बी स्काइल बराबर चाह गया आपका विल्ट अब तो इंटू बी स्काय वराबर आपका च्या गया और अबी क्या है पुरान संख्याहें यहनि इसको श्रक्राइबर क्या है तूइ head welfare 2 इंटू 12 फडिय यह जो संख्या है वो दो का क्या है वो धुछ गोडे भी संख्या होंगी यह पूरांःसप्छ इसको म्नठिक्छाय करेंगो फी संब्सक्राइबर है यह जेता समंझ सकते हैं कि नहीं तो यह संख्या जो आपने लिखा यह जो आपने लिखा यह संख्य इस क्या है दो का गुरज थे संख्या दो का बिभाजित होती हो Go संख्या दो से भिभाजित होगी यहां से रहा सकते हैं कि Agent II के थे से भिवाजित हो रहा है कि आ कि हमेसा थे लिख सकते हैं तो बला को दे कि ए भीवाजित हो ऐए कि यहां लोगों ने काम गुरज में काला कि एक दो से विवाजित होगा यानि एक यहां है दो का गुरज है तो ऐसे हैं लोग लिख सकते हैं कि एक बराबर टू इन्टू सी जहां सी कि एक पूरा है कि एक दो से विवाजित होता है एक दो का बुरज सी यहीं है दो का बुरज एक बराबर हमों क्या लेक्ते हैं एक बराबर टू सी कि यह सब्सक्राइब कर दो कि यहां हम लोग क्या कहेंगे कि एस्वाइर दो का बुरज है तो हमने जो पढ़ने 1.3 यहीं मिस होगा था हो एक यहां से क्योंकि हम लोग तो बुराबर है तो एस्वाइर क्या है दो का बुरज होगा यहांने दो एक्यंब करते है इसायों विवाजित करती है जहां की Palazzi को के कि बाइज करती है तो क्या होका एंको भी विवाजित होगी क्योंकि 01.3 से हम लोगोर paper अवाज संघ्या है आज égal debate स्बाद करती है तो डाभि क्या करेगा को भी विवाजित करेगा medicine asked को में एइशffen स्टोस्य और ने डूंसे डिवाइब हो रहा है तो तो ए वी 2 से क्या होगा विभारित होगा क्या है प्रमी वन पॉईंट धिर से आप एगर तो यह वराबर 2C तो आप देखते हैं यहां 2B स्क्वाइर ब्राबर और इवाद इस्पाइर में आप पर के इस नह इसे की कवर करेंगे तो डो से हैं डो जहीं पर थे चु superfici यहां से क्या है ऐसे है में झारे का हो और है subscribe दो से कि भाज है यहां है कि यहां से क्या प्रूज निकला क्योंकि बीज प्रावर हमेशा तू इसक पूरा है तो ऑगा होगा तो जो बहुत होगा कि अंद ये के फल्में मुंद एक ह participar है कि अक़र P σोंदT करता है तो पी 12 बहुत करें तो कि और फाशीज से लाजिग हो ऐसे अरप लग में तु भी दो से होगा यहां से लाजिग में इकाले तो B दो से भाज होगा अब हम लोग देखते हैं यहां से क्या निकाला कि A दो से भाज होगा इस लाजिक पर पहुंचे और यहां क्या पहुंचे B भी क्या होगा दो से भाज होगा यानि हम लोग क्या साम पुरूजर निकाल लिए कि A भी दो से भाज होगा, B भी दो से भाज होगा, तो A भी दो से भाज होगा और B भी दो से भाज होगा, जिसका मतलब A और B का उभैनिस पुरंखन्ड दो आ गया है, A भी दो से भाज होगा, तथा B दो से भाज होगा, तथा A तथा B का उभैनिस पुरंखन्ड दो ओगा, जबकि A और B में एक के लावाँ और कोई ओभैनिस पुरंखन्ड दो से भाज होगा, यह हम लोग तो पहले ही निकाल चुके हैं कि रूट को बरावाद A और B के रूप में कर लिये थे, कि और A और B क्या है, कि सावाज है, मतलब एक के लावाँ और कोई ओभैनिस पुरंखन्ड नहीं है, फिर लाजिक से हम लोग तहां पहुंच गें, कि A और B में ओभैनिस पुरंखन्ड दो है, जिसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब कि हम लोग जहां से चले थे, जहां से चले थे वही गलत है, तभी तो इतने फिप्रीत रियाद के हम लोग पहुंच गें, इसको बोला जाता है, पूफ वाई कंट्रा दिक्संड, तो A और B में A के लावाँ और कोई गुभैनिस पुरंखन्ड नहीं है, आता हमारा मानना, आता हमारा मानना, गलत है, हमारा मानना, हमारा मानना की रूट्टू एक पर्मेशंचा है, हमारा मानना की रूट्टू एक पर्मेशंचा है, हमारा मानना की रूट्टू एक पर्मेशंचा है, यह गलत है, ऐसा नहीं हो सकता, रूट्टू क्या होगा है, एक आपर्मेशंचा होगी, सब्सक्राइब करें कि आपर में कि संख्या तुम लोग यहीं तब रखते हैं यह के लिए हो गया उसके बाद में जो है इसके आदिया और प्रूफ हम लोग लें थैंक्स पर बाचे